प्रिय विद्यार्थियों, आप लोग का स्वागत है आपके ही अपने चैनल एस आर एस क्लासेज में। और मैं आज आप लोग को Class 12 English का पोएट्री का जो दूसरा चैप्टर है the true beauty, जो कि कंपोज किया गया है Thomas Carew के द्वारा, उसका हिंदी एक्सप्लेनेशन बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप लोग को फ्रेंड्स मैं इस चैप्टर के बारे में बता दूँ कि इस पोयम में Thomas Carew ने दो प्रकार की सुंदरता के बारे में बताया है, फिजिकल ब्यूटी के बारे में और स्पिरिचुअल ब्यूटी के बारे में। फिर फिजिकल ब्यूटी को शारीरिक सुंदर सुंदरता कहा जाता है और स्पिरिचुअल ब्यूटी को आध्यात्मिक सुंदरता कहा जाता है। कवि ने इस चैप्टर में स्पिरिचुअल ब्यूटी अर्थात आध्यात्मिक सुंदरता को ज़्यादा महत्व दिया है फिजिकल ब्यूटी की तुलना में। तो चलिए अब चैप्टर पढ़ने के बाद ही हमें पता चलेगा कि स्पिरिचुअल ब्यूटी का महत्व क्यों ज़्यादा है और फिजिकल ब्यूटी का महत्व क्यों कम है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय को वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो प्रिय विद्यार्थियों, यहीं से चैप्टर की स्टार्टिंग होती है और साथ ही यहीं से टेक्स्ट की भी स्टार्टिंग होती है। ही, वह, दैट, जो, लव्स, प्रेम करता है, ए रोजी चिक, एक गुलाबी गालों से, आर या ए कोरल लिप, मूंगे जैसे होठों की, एडमायर्स, प्रशंसा करता है। कोरल मतलब एक लाल कलर का जानवर होता है जिसे मूंगा बोला जाता है। He that loves a rosy cheek, वह व्यक्ति जो गुलाबी गालों से प्रेम करता है, or a coral lip admires, अथवा मूंगे जैसे होठों की प्रशंसा करता है, आर अथवा फ्रॉम स्टार लाइक आइज, उसकी तारों जैसी आंखों में डथ सीक, तलाश करता है। डथ सीक मतलब तलाश करना और स्टार लाइक आइज मतलब तारों जैसी आंखें। Or from star like eyes doth seek, और अथवा उसकी तारों जैसी आंखों में तलाश करता है। फ्यूल, ईंधन की, टू मेंटेन his fires, अपने प्रेम की अग्नि को जलाए रखने के लिए, अपने प्रेम रूपी प्रेमाग्नि को प्रज्वलित रखने के लिए। Or from star like eyes doth seek fuel to maintain his fires, या फिर उसकी तारों जैसी आंखों में अपने प्रेम की प्रेमाग्नि को जलाए रखने के लिए ईंधन की तलाश करता है। एज ओल्ड टाइम, और बुढ़ापे के समय, मेक्स this DK, ये सभी चीज़ें नष्ट हो जाती हैं। डीके मतलब नष्ट होना, अर्थात हम आसानी से कह सकते हैं कि समय के साथ ये गुलाबी गाल और मूंगे जैसे होठ सभी शारीरिक सुंदरता समाप्त हो जाती है। सो his flames, इसलिए उसकी प्रेमाग्नि मस्ट वेस्ट अवे, एक न एक दिन अवश्य बुझ जाती है।
फिर से एक बार रिपीट करें friends, he that loves a rosy cheek, वह व्यक्ति जो अपनी प्रेमिका के गुलाबी गालों से प्रेम करता है, or a coral lip admires, अथवा उसके मूंगे जैसे होठों की प्रशंसा करता है, or from star like eyes doth seek, अथवा उसकी तारों जैसी आंखों में तलाश करता है, फ्यूल ईंधन की, टू मेंटेन his fires, अपने प्रेम की प्रेमाग्नि को प्रज्वलित रखने के लिए, or from star like eyes doth seek fuel to maintain his fires, या फिर उसकी तारों जैसी आंखों में अपने प्रेम की प्रेमाग्नि को जलाए रखने के लिए ईंधन की तलाश करता है, फ्यूल की तलाश करता है। As old time makes these decay, और बुढ़ापे के समय ये सभी चीज़ें नष्ट हो जाती हैं। So his flames must waste away, इसलिए उसकी प्रेमाग्नि एक न एक दिन अवश्य ही बुझ जाती है, वेस्ट बेकार हो जाती है। बट लेकिन, ए स्मूथ एक समान रहने वाला, एंड और, स्टीडफास्ट माइंड दृढ़ मस्तिष्क से, but a smooth and steadfast mind, लेकिन एक समान रहने वाले दृढ़ मस्तिष्क से, जेंटिल थाट्स सज्जन विचारों से, एंड काम डिजायर्स शांत इच्छाओं से, hearts with equal love combined, और बराबर प्रेम से जुड़े हृदय की प्रेमाग्नि, किंडल नेवर डाइंग फायर्स कभी नहीं बुझती है। But a smooth and steadfast mind, लेकिन एक समान रहने वाला वाले दृढ़ मस्तिष्क से, gentle thought and calm desires, सज्जन विचारों से, शांत इच्छाओं से, hearts with equal love combined, और प्रेम से जुड़े हृदय की, किंडल नेवर डाइंग फायर्स प्रेमाग्नि कभी नहीं बुझती है। वेयर these are not, जहाँ पर ये सब नहीं होता है, वेयर जहाँ पर, दीज ये सब, आर not नहीं है। आई डिस्पाइज मैं घृणा करता हूँ, लवली चिक्स प्यारे गालों से, आर लिप्स होठों से, और आर आइज और आँखों से। वेयर these are not, जहाँ पे ये सब नहीं होता है। आई डिस्पाइज मैं घृणा करता हूँ, lovely cheeks or lips or eyes प्यारे गालों से, होठों से और आँखों से। तो फिर से एक बार रिपीट करें friends, but a smooth and steadfast mind, gentle thoughts and calm desires, hearts with equal love combined, kindle never dying fires. लेकिन एक समान रहने वाले दृढ़ मस्तिष्क से, सज्जन विचारों से, शांत इच्छाओं से और बराबर प्रेम से जुड़े हृदय की प्रेमाग्नि कभी नहीं बुझती है, अर्थात सदैव प्रज्वलित होती रहती है। और पोएट कहते हैं वेयर these are not, जहाँ पे ये सब नहीं होता है, आई डिस्पाइज, मैं वहाँ घृणा करता हूँ, डिस्पाइज मतलब घृणा करना, लवली चिक्स प्यारे गालों से, ओठों से और आँखों से। स्मूथ मतलब एक समान रहने वाला और स्टीड फास्ट माइंड मतलब दृढ़ मस्तिष्क और जेंटिल that मतलब सज्जन विचार, काम डिजायर मतलब शांत इच्छाएं और heart with equal love combined मतलब बराबर प्रेम से जुड़े हृदय। तो फ्रेंड्स मैं आशा करता हूं कि आप लोग को ये पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। तो फिर मैं आपको एक बार बता दूं कि जो पोएट हैं वो इस चैप्टर में उन्होंने स्पिरिचुअल ब्यूटी, आध्यात्मिक सुंदरता को ज़्यादा महत्व दिया है फिजिकल ब्यूटी की तुलना में, क्योंकि जो फिजिकल ब्यूटी है वो समय के साथ नष्ट हो जाती है, जबकि जो स्पिरिचुअल ब्यूटी, आध्यात्मिक सुंदरता है वो कभी भी नष्ट नहीं होती है। तो इसलिए जो पोएट हैं उन्होंने आध्यात्मिक सुंदरता को ज़्यादा महत्व दिया है।